हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं विजय पूनिया और आप देख रहे हैं विजय एजुकेशन। तो मेरे प्यारे साथियों, आज हम बात करने आए हैं DMLT और DRT, इन दोनों कोर्सेज में क्या अंतर है और DMLT और DRT के फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर में क्या सिलेबस है, क्या पेपर पैटर्न है और DMLT और DRT करने के बाद कौन-कौन से जॉब हैं, कौन-कौन सी वैकेंसी आती है और इसके अलावा DMLT और DRT में कैसे एडमिशन होता है, कौन एडमिशन ले सकता है। और इसके अलावा बच्चों हम बात करेंगे कि जो DMLT और DRT course हैं इसकी तैयारी कैसे करें। जो बच्चे एडमिशन ले चुके हैं, बहुत सारे ऐसे कॉलेज हैं जहाँ पे क्लासें नहीं लगती है और इस वजह से बच्चे जब एग्जाम देते हैं तो उनके सप्लीमेंट्री आ जाती है, बेक आ जाती है। तो उससे बचने के लिए कैसे पढ़ाई करें, क्या तरीका होना चाहिए। तो दोस्तों सभी बिंदुओं पर बात करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं DMLT और DRT course की योग्यता। तो देखो, ट्वेल्थ मैथ का स्टूडेंट और ट्वेल्थ बायो का स्टूडेंट DMLT और DRT कर सकता है। तो आप भले ही ट्वेल्थ मैथ से हैं या बायो से हैं, आप ये डिप्लोमा कोर्स कर सकते हैं। आपकी कम से कम एज सत्रह साल होनी चाहिए, ठीक है। दूसरा महत्वपूर्ण पॉइंट ये है बच्चों कि ये जो DMLT और DRT है ये दो साल के डिप्लोमा कोर्सेज है, ठीक है। इसमें फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर दो साल की पढ़ाई होती है बच्चों। अब इसका सिलेबस क्या है, मतलब कि फर्स्ट ईयर में क्या पढ़ा जाता है और सेकंड ईयर में क्या पढ़ा जाता है। और देखिए बच्चों, DMLT और DRT में एडमिशन कैसे होता है सर? तो प्रत्येक राज्य के अंदर, चाहे आप इंडिया में किसी भी स्टेट से हो, प्रत्येक राज्य में DMLT और DRT course में एडमिशन के लिए एडमिशन फॉर्म भरे जाते हैं लगभग जून जुलाई महीने में, और वो फॉर्म आपको भरना होता है। कुछ राज्यों में तो DMLT और DRT के लिए एंट्रेंस एग्जाम लगता है और कुछ राज्यों में बच्चों ट्वेल्थ के परसेंटेज बेस पर मेरिट बनती है और एडमिशन हो जाता है। अब देखिएगा फर्स्ट ईयर में कौन-कौन से सब्जेक्ट हैं। तो अगर हम फर्स्ट ईयर की बात करें बच्चों, तो यहाँ पर जो है फर्स्ट ईयर के अंदर आपका कम्युनिकेशन स्किल इन इंग्लिश, यानी एक जनरल इंग्लिश बच्चों आपको देखने को मिलती है। इसके बाद में ये मैं बता रहा हूं DMLT का सिलेबस, किसका बता रहा हूं, यह है आपका DMLT first year. क्या दोस्तों, DMLT first year के सिलेबस के बारे में मैं आपको बता रहा हूं, ठीक है, बिल्कुल। तो देखिएगा, पहला तो हो गया इंग्लिश ग्रामर, फिर है कंप्यूटर। अब दोस्तों इंग्लिश और ये कंप्यूटर जो है ये एक बार आपको पास करने हैं, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, ये मेन सब्जेक्ट नहीं है। मेन सब्जेक्ट यहाँ से शुरू होते हैं। ये पहला मेन सब्जेक्ट है एनाटॉमी एंड फिजियोलॉजी, सबसे इंपॉर्टेंट है, सौ नंबर का पेपर होता है इसका। फिर है दोस्तों haematology and blood banking, note कर लेना दोस्तों, हिमेटोलॉजी एंड ब्लड बैंकिंग, ये भी बच्चों आपका सौ नंबर का है, ठीक है कि नहीं? बिल्कुल जी बिल्कुल। अब देखिएगा इसके बाद में अगर हम बात करें तो नेक्स्ट आपका तीसरा जो पेपर रहता है वो है क्लिनिकल पैथोलॉजी का। क्लिनिकल पैथोलॉजी, पहला एनाफिजियो, फिर हेमेटोलॉजी और ब्लड बैंकिंग, फिर आपका क्लिनिकल पैथोलॉजी, फिर क्लिनिकल प्रैक्टिकल ट्रेनिंग, ठीक है। और इसके बाद में MLT instrument practical lab fest, और फिर लास्ट में दोस्तों हॉस्पिटल इंडस्ट्रिकल ट्रेनिंग। तो यहाँ पर बच्चों नीचे के जो ये तीन हैं, ये तीनों आपके प्रैक्टिकल के सब्जेक्ट हैं। किसके हैं बच्चों? प्रैक्टिकल के सब्जेक्ट हैं। और ऊपर अगर हम देखें दोस्तों तो ये आपका थ्योरी का पोर्शन है, ये ऊपर का आपका थ्योरी का पोर्शन है। तो याद रखिएगा यहाँ पर बच्चों 100 नंबर का एनाफिजियो, 100 का आपका हेमेटो-, हेमेटोलॉजी और ब्लड बैंकिंग, 100 की आपकी क्लिनिकल पैथोलॉजी, और इसी तरह से दोस्तों कंप्यूटर एप्लीकेशन और इंग्लिश ग्रामर भी यहाँ पर शामिल है, ठीक है। अब आगे चलते हैं। अब हम बात कर रहे हैं सेकेंड ईयर का, DMLT सेकेंड ईयर का सिलेबस, ठीक है ना। तो DMLT सेकेंड ईयर में क्या है देखो, एक आपका DMLT सेकेंड ईयर में दोस्तों मैनेजमेंट को लेकर के पेपर है, ठीक है ना, एक उत्कृष्ट प्रबंधन को लेकर के पेपर है। इसके अलावा एक आपका एनवायरमेंटल स्टडी, पर्यावरण, ठीक है। इसके बाद में मेन सब्जेक्ट यहां से शुरू होता है, ठीक है ना। ये क्या है दोस्तों, microbiology include parasitology and immunology. तो पहला माइक्रोबायोलॉजी हो गया, दूसरा पैथोलॉजी, तीसरा बायोकेमिस्ट्री। ये तीन मेन सब्जेक्ट है। देखो तीन ही मेन फर्स्ट ईयर में थे और तीन ही मेन सब्जेक्ट सेकंड ईयर में है, बाकी टेम्परेरी है, कोई मेन चीज नहीं है बच्चों। तो ये तीन सब्जेक्ट आपको पढ़ने पड़ते हैं, बायोकेमिस्ट्री, पैथोलॉजी और माइक्रोबायोलॉजी, ठीक है। और तीन ही मेन सब्जेक्ट आपके फर्स्ट ईयर में है, एनाटॉमी, फिजियोलॉजी, हेमेटोलॉजी और क्लिनिकल पैथोलॉजी। क्लियर है कि नहीं? बिल्कुल क्लियर है। इसके अलावा ये नीचे प्रैक्टिकल का पूरा सिस्टम है दोस्तों। DMLT के अंदर 50% लगभग प्रैक्टिकल होता है और, आ, जो है 50% आपकी थ्योरी होती है, लेकिन थ्योरी के अंदर पास होना जरूरी है। और बहुत सारे बच्चे जो है तैयारी नहीं कर पाते, पढ़ नहीं पाते हैं, कॉलेज बहुत दूर होते हैं, कॉलेज में जा नहीं पाते हैं। तो क्या बेस्ट तरीका है? तो बच्चों मैं आपको एक बात बताना चाहता हूं, Vijay Education app के ऊपर हम जो हैं अभी क्लास शुरू करने जा रहे हैं DMLT और DRT दोनों डिप्लोमा के लिए। अगर आप Vijay Education app के ऑनलाइन बैच में जुड़ करके DMLT और DRT के फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर की पढ़ाई करना चाहते हैं तो हम फर्स्ट ईयर का और सेकंड ईयर का दो अलग-अलग बैच लॉन्च करेंगे। तो कोई भी बच्चा अगर पढ़ना चाहता है अपने घर पे रह करके बहुत अच्छी टीम के द्वारा, और यहाँ पर जो बैच आपको मिलेगा वो बाई लैंग्वेज मिलेगा, उसमें हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में समझाया जाएगा। यह बैच दोस्तों अगले सप्ताह लॉन्च कर दिया जाएगा। तो कोई भी बच्चा अगर जुड़ना चाहता है, रजिस्ट्रेशन करवाना चाहता है, तो नीचे एक गूगल फॉर्म दिया हुआ होगा, उस पर टिक करके बच्चों आप उस गूगल फॉर्म में अपनी जानकारी भेज देना। अन्यथा बच्चों ये जो नंबर दिख रहे हैं सबसे नीचे वाले, इन पर व्हाट्सएप पर अपनी डिटेल भेज देना कि मुझे डीएमएलटी फर्स्ट ईयर का या मुझे डीआरटी फर्स्ट ईयर का बैच लेना है। हमारी टीम आपका रजिस्ट्रेशन कर देगी और बाद में दोस्तों आपको बैच में जोड़ देगी। ठीक है, अब देखिएगा मैं बात करना चाहता हूं, यह तो सर डीएमएलटी की बात हो गई, यह तो किसकी बात हो गई दोस्तों, डीएमएलटी की, ठीक है ना। अब हम आगे चलते हैं। मैंने डीआरटी का भी आपका जो सिलेबस है वो आपके लिए रखा है और मैं ये चाहता हूं कि कोई भी हमारा स्टूडेंट क्यों ना हो, उसे जो है बहुत अच्छी जानकारी मिले और उसे फायदा हो। देखिएगा बच्चों, डीएमएलटी की मैंने बात कर ली। अब अगर हम बात किसकी करते हैं, डीआरटी की, तो मैं डीआरटी का सिलेबस भी आपके लिए यहां पर जो है लगाने वाला हूं कि भाई एक डीआरटी के अंदर आप कौन-कौन सी चीजें पढ़ सकते हैं और कैसे पढ़ सकते हैं। ये लीजिएगा, ये है आपका डीआरटी फर्स्ट ईयर में। डीआरटी फर्स्ट ईयर में क्या पढ़ा जा सकता है। डीआरटी फर्स्ट ईयर में सबसे पहले तो है दोस्तों रेडियोलॉजिकल एनाटॉमी और फिजियोलॉजी, यानी लगभग डीएमएलटी वाला सेम ही है, कोई बहुत बड़ा अंतर नहीं है। इसके बाद में है रेडियोलॉजिकल फिजिक्स, अगला आपका पेपर है 100 नंबर का। फिर मेरे दोस्तों डीआरटी में तीसरा है आपका रेडियोग्राफी फर्स्ट, ठीक है ना। इसके बाद में अगला है दोस्तों डार्क रूम प्रोसीजर। क्या? डार्क रूम प्रोसीजर। ये चार थ्योरी के सब्जेक्ट हैं, तो ये 400 नंबर की आपके डीआरटी के अंदर थ्योरी है बच्चों, ठीक है कि नहीं? बिल्कुल। फिर ये नीचे दो प्रैक्टिकल है, पहला है क्लिनिकल एंड इंस्ट्रूमेंट, ये 100 नंबर का प्रैक्टिकल है। दूसरा आपका सेशनल है, कितने नंबर का? 100 नंबर का, तो 200 का प्रैक्टिकल, 400 का पेपर, 200 का प्रैक्टिकल, यानी फर्स्ट ईयर आपकी लगभग दोस्तों 600 मार्क्स की है। कितने नंबर की है? 600 मार्क्स की है। अब बात करते हैं DRT second year. DRT second year के अंदर कौन-कौन से पेपर है देखिए। डीआरटी सेकंड ईयर में पहला है रेडियोग्राफी सेकंड। अब रेडियोग्राफी फर्स्ट तो था फर्स्ट ईयर में, सेकंड है सेकंड ईयर में। मैं बता रहा हूं डीआरटी सेकंड ईयर का सिलेबस बता रहा हूं। डीआरटी सेकंड ईयर का बच्चों जो है हम सिलेबस यहां पर देख रहे हैं, ठीक है। इसके बाद में अगला है बेसिक प्रिंसिपल ऑफ रेडियोग्राफी, ठीक है। फिर इसके बाद में अगला है दोस्तों रिसेंट, अ, एडवांस, ठीक है ना। तो ये तीन पेपर हो गए। इसके बाद में अगला है दोस्तों patient care management, patient care management. और इसके बाद में नीचे ये प्रैक्टिकल के सब्जेक्ट है बच्चों, क्लिनिकल इंस्ट्रूमेंट सेकंड और सेशनल असेसमेंट, ठीक है। तो यहां पर भी बच्चों 400 नंबर की तो आपकी क्या है, थ्योरी है, और 200 का क्या है बच्चों, प्रैक्टिकल है। टोटल 600 का क्या है आपका पेपर है। तो डीआरटी और डीएमएलटी दोनों का मैंने फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर का सिलेबस आपको बता दिया है और आपको मुझे लगता है कि जरूर समझ में आया होगा कि भाई आपके सिलेबस में क्या है। फर्स्ट ईयर में मैंने आपको बता दिया डीएमएलटी में क्या था, DMLT में एनाफिजियो है, हेमेटोलॉजी है और क्लिनिकल पैथोलॉजी है। और सेकंड ईयर में क्या है? माइक्रोबायोलॉजी है, पैथोलॉजी है और बायो केमिस्ट्री है बच्चों। ठीक है कि नहीं? बिल्कुल। तो ये आपके सब्जेक्ट है बच्चों। अब आप मेरे से पूछ सकते हैं कि सर बेस्ट बुक्स कौन सी होनी चाहिए, कौन सी बुक्स लेकर के पढ़ें। तो देखिए DMLT और DRT इन दोनों के कंप्लीट नोट्स हम Vijay Education app पर आपको कोर्स के साथ फ्री में देंगे। तो कोई भी बच्चा अगर Vijay Education app का ऑनलाइन बैच लेता है तो आपको कोर्स के साथ सारी चीजें फ्री में मिल जाएगी। अब आप पूछेंगे सर ऑनलाइन कोर्स की फीस कितनी है? विजय एजुकेशन का कोई भी बैच लेते हैं अगर आप, तो दोस्तों उसकी फीस एक हज़ार रुपये से तो कम ही रहेगी, यह कंफर्म है। अगले सप्ताह तक आपको फीस भी पता चल जाएगी। और अगर आपको बेच नहीं भी लेना है तो कोई दिक्कत नहीं है, मैंने जानकारी बताई है, आपको अच्छी लगी होगी बच्चों। और एक बात बता दूं, आपके फैमिली में कोई भी ऐसा स्टूडेंट है जो बीएससी नर्सिंग करना चाहता है, पैरामेडिकल में एडमिशन लेना चाहता है, फार्मेसी फिजियोथेरेपी में एडमिशन लेना चाहता है, तो बच्चों अपने Vijay Education app के ऊपर अपन इन सभी कोर्सेज के जो एंट्रेंस एग्जाम लगते हैं उसकी तैयारी करवाते हैं। भले ही आप यूपी, बिहार, एमपी, हरियाणा, राजस्थान, आप किसी भी स्टेट से हैं, इनकी तैयारी कर सकते हैं। तो दोस्तों आपको अगर ये जानकारी अच्छी लगी है तो अपने दोस्तों तक भी ये जानकारी जरूर शेयर करना। DMLT और DRT दो वर्षीय डिप्लोमा कोर्सेज है बच्चों, और इसके लिए लगभग प्रत्येक राज्य में अलग-अलग भर्तियां निकलती है और उन भर्तियों के द्वारा आप बच्चों जितने भी जो हॉस्पिटल के अंदर जो लेबोरेटरी होती है उनमें आप काम कर सकते हैं। लैब टेक्नीशियन की भी भर्ती निकलती है और रेडियोग्राफर की भर्ती निकलती है। रेडियोग्राफर की भर्ती पर DRT किए हुए को रखते हैं और मेरे दोस्तों लैब टेक्नीशियन की भर्ती में DMLT किए हुए स्टाफ को रखा जाता है। ठीक है, तो बहुत अच्छा प्रोफेशन है बच्चों साइंस मैथ और साइंस बायो के बच्चों के लिए। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।